नमस्कार दोस्तों, वेवन विद HARIOM में आपका हार्दिक स्वागत एवं नंदन। इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे उत्तर प्रदेश विधानसभा का जो पेपर हुआ है, जिसमें समीक्षा अधिकारी का एक पद है, उस पद के लिए हम लोग बात करेंगे उसके कट ऑफ के बारे में, उसका संभावित कट ऑफ क्या है उस पर हम लोग डिस्कस करेंगे। संभावित परीक्षा फल की तिथि क्या हो सकती है, मतलब जो भी प्री हुआ है, प्री का रिजल्ट जो है कब तक आएगा, इस पर हम लोग जो है बात करेंगे। और मुख्य परीक्षा कब तक हो सकती है और मुख्य परीक्षा का परिणाम कब तक आएगा। साथ ही साथ यह भी देखने का प्रयास करेंगे कि यह कब तक ज्वाइनिंग के जो है इसका प्रोसेस हो सकता है। साथ ही साथ उन बिंदुओं पे भी हम डिस्कस करेंगे जो इसके बारे में चर्चा में है, जैसे कि अभी नकल के बारे में या इन सब चीज़ों पे भी हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए बढ़ाते हैं, क्रम से हम लोग इसको देखने का प्रयास करते हैं। सबसे पहले हम अनुमानित कट ऑफ की बात कर लेते हैं। अनुमानित कट ऑफ क्या है इसको देखते हैं हम लोग, ठीक है। उत्तर प्रदेश विधानसभा अनुमानित कट ऑफ। तो सबसे पहले हम बता दें कि ये जो कट ऑफ जाने वाला है वो 73 प्लस माइनस टू, ध्यान दीजिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है, 73 प्लस माइनस टू। अब यहाँ पे एक बात और समझिएगा कि इसमें वो कैंडिडेट, वे कैंडिडेट जो ई डब्ल्यू एस वाले हैं, कौन है? ई डब्ल्यू एस वाले। तो ई डब्ल्यू एस वालों का जो कट ऑफ जाएगा वो 75 प्लस माइनस टू करेंगे, 75 प्लस माइनस टू। आप लोगों ने विधान परिषद वाला जो परिणाम था उसको ध्यान अगर दिए होंगे उसी हिसाब से जो है इसका परिणाम भी आपके सामने आएगा, ठीक है। इसी प्रकार से ओबीसी के भी जो है कट ऑफ में कोई परिवर्तन नहीं होगा, अप्रॉक्स वही कट ऑफ आएगा जो जनरल का होगा, लगभग लगभग वही रहेगा। एससी का जो कट ऑफ होगा 69 प्लस माइनस टू, एसटी का लगभग कट ऑफ 65 प्लस माइनस टू। हाँ, कुछ विद्यार्थी कह रहे हैं कि ये जो कट ऑफ होगा वो लगभग 80 प्लस में बात कर रहे हैं, तो 80 प्लस में ना जाने के कई कारण हैं। पहला कारण मैं बता रहा हूँ कि इसका एक और मुख्य कारण ये है निगेटिव मार्किंग। क्या है? निगेटिव जो मार्किंग है वो एक कारण है, नकारात्मक इसमें जो भी गलत किए होंगे उसके जो है मार्क्स काटे जाएंगे, पहला और सबसे ठोस कारण। और दूसरा भी इसी तरह मजबूत कारण है, क्योंकि जो बुलाए जाने वाले छात्रों की संख्या है वो कितना है, 20 गुना है। 20 गुना छात्र पास करवाए जाएंगे, जो कि पहले 18 गुना समझा जा रहा था, वो 20 गुना किया गया है इसमें।
आज जो नोटिस आई है उसमें यह स्पष्ट रूप से बताया गया है। इसके आधार पे हम यह कह सकते हैं कि जो कटाफ होगा सामान्य का वो तिहत्तर प्लस माइनस टू ही रहने के चांस हैं, इससे ज़्यादा जाने के चांस मुझे तो व्यक्तिगत रूप से नहीं लगता है। और बाकी बहुत से लोग तो बहुत कुछ दावा कर रहे हैं, वो मुझे नहीं पता है, लेकिन ये बात अपने दिमाग में रखिएगा, शायद मेरा ये जो संभावना है ये मैं अपने आधार पे नहीं कर रहा हूँ, इसके पीछे बहुत से विद्यार्थियों के मैंने जो एक्चुअली आंसर की आने के बाद, इसलिए मैं वीडियो देर से बना रहा हूँ, आंसर की आने के बाद जो मेरे पास आ रहा है, जो लोग 80-90 के ऊपर थे, 90 के ऊपर थे, वो लोग के भी नंबर क्या हो रहे हैं, घट रहे हैं, बहुत ढेर सारे नंबर घटे हुए हैं। इसके आधार पे हम ये कह पा रहे हैं कि जनरल की जो आ, मेरिट होगी वो 73 प्लस माइनस टू ही जाने के चांसेस ज़्यादा हैं। तो चलिए इसी ढंग से हम लोग आगे भी थोड़ा सा देख लिया जाए कि संभावित परीक्षा फल कब तक जो है घोषित किए जाने की संभावना है, संभावित परीक्षा फल कब तक, तो 31 जनवरी, 27 जनवरी तक आप लोगों से आपत्ति मांगी गई, 27 जनवरी तक, 27 जनवरी तक आपत्ति दिया जा सकता है। और 31 जनवरी से लेकर के 3 फरवरी के बीच में इसका परीक्षा फल आ जाएगा। और जो इसकी मुख्य परीक्षा होगी, इसकी जो मुख्य परीक्षा की तिथि होगी वो होगी लगभग 20 से 25 फरवरी के बीच में इसकी मुख्य परीक्षा भी करवा लिया जाएगा। और इसका जो परिणाम होगा मुख्य परीक्षा का, मुख्य परीक्षा का ये जो परिणाम सामने आएगा वो परिणाम हो लगभग आ जाएगा आपका मार्च के, मार्च में इसका मुख्य परिणाम, मुख्य परीक्षा का परिणाम आ जाएगा लगभग 3 मार्च तक, 3 से लेकर 5 मार्च तक परिणाम आ जाएगा। जहाँ तक मुझे लग रहा है 5 ये या एक दो दिन और बढ़ा सकते हैं, 5 टू 10 मार्च तक जो है आपको इसका परिणाम देखने को मिल जाएगा। और मार्च के एंड में ही ये लोग ज्वाइनिंग भी देंगे, जैसा कि अभी आप लोग विधान परिषद वाला देख ले देख रहे हैं। हाँ, अब एक बात और सामने आई जो कि खूब चर्चा है और सत्य भी है, इसमें कोई दो राय नहीं, कई विद्यार्थियों से हमारी भी बातचीत हुई तो लोग बता रहे हैं कि चीटिंग हुई है ऐसा, क्योंकि कई विद्यार्थी कह रहे हैं कि मेरे बगल वाले ने ओ एम आर सीट बिल्कुल भरी नहीं है, तमाम चीज़ें। ऐसे ही घटनाओं को देखा गया था विधान परिषद वाले में भी, वहाँ पे भी ऐसा हुआ था। कई बच्चों ने तो जो है बहुत अच्छे अच्छे मार्क्स लाए, उसके बाद भी उनका चयन नहीं हुआ है। और कुछ बच्चों ने जो ब्लैंक कॉपी छोड़ी थी वो टाइप टेस्ट देने गए थे। इसके आधार पर कहा जा सकता है कि गड़बड़ी है, और अगर गड़बड़ी है तो फिर निश्चित तौर पे सरकार को इसको संज्ञान में लेना चाहिए और निश्चित तौर पे फेयर सिलेक्शन करवाने का पूरा प्रयास करना चाहिए। जो अगर सरकार ऐसा करने में अक्षम है तो हमें लगता है कि बहुत दुर्भाग्य की बात है। फिर सरकार चाहे जितने योजनाएं लाए, कुछ भी लाए, जैसे कभी देख रहे हो आप उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने एक अभ्युदय नाम का जो है वो प्लान लेके आ रही जो स्टूडेंट्स के लिए है तैयारी करने वाले, चाहे वो यूपीएससी की तैयारी करते हो या और उनको फ्री कोचिंग की बात कर रहा है, जेई मेंस, इन सब तमाम चीज़ों की, तो वो सब विफल है, क्योंकि अगर आपको प्रतिफल ही नहीं मिलेगा, परिणाम ही सही नहीं मिलेगा, तो इन सब का कोई महत्व बचता नहीं है। चलिए, फिर भी संभावनाओं पे जीवन है और संभावनाओं को हम लोग बनाए रखते हैं। आशा करते हैं कि सरकार बहुत जल्दी इन सब चीज़ों पे।